Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास एट की हिंदी किताब भाषा मंजरी का कंप्लीट objective question answer करवाने वाला हूं। आप लोग लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को पहले से कितने question answer आते थे। तो इस चैप्टर का नाम है बड़े भाई साहब और इनके जो लेखक हैं वह हैं प्रेमचंद। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है, बड़े भाई साहब कहानी के लेखक का नाम है। तो बड़े भाई साहब कहानी के लेखक का जो नाम है वह ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा, प्रेमचंद। क्वेश्चन नंबर टू, लेखक के भाई उनसे कितने साल बड़े थे? तो लेखक के जो भाई थे वह लेखक से पाँच साल बड़े थे। क्वेश्चन नंबर थ्री, बड़े भाई साहब लेखक से कितने दर्जे आगे थे? तो तीन दर्जा आगे थे। ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, बड़े भाई साहब किस मामले में जल्दबाजी से काम लेना पसंद नहीं करते थे? तो तालीम या शिक्षा लेना, शिक्षा के मामले में जल्दबाजी करना उन्हें पसंद नहीं था। क्वेश्चन नंबर फाइव, बड़े भाई साहब का शिक्षा के मामला में काम करने का क्या तरीका था? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, एक साल का काम दो तीन साल में करते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बड़े भाई साहब का जन्मसिद्ध अधिकार क्या था? तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, छोटे भाई को डांटना, डपटना और उसकी निगरानी करना उनका जन्मसिद्ध अधिकार था। क्वेश्चन नंबर सेवन, लेखक अर्थात छोटे भाई को की शालीनता किसमें थी? तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, बड़े भाई के आदेश को कानून मानने में उनकी बहुत बड़ी शालीनता थी। क्वेश्चन नंबर एट, बड़े भाई साहब का स्वभाव कैसा था? तो बड़े भाई साहब का जो स्वभाव था वह अध्ययनशील था। Question number eight, sorry question number nine, बड़े भाई साहब दिमाग को आराम देने के लिए क्या करते थे? तो बड़े भाई साहब जो हैं वह दिमाग को आराम देने के लिए किताब के हाशियों पर चिड़ियों, कुत्तों और बिल्लियों के चित्र बनाते थे। क्वेश्चन नंबर टेन, लेखक का मन किसमें नहीं लगता था? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, पढ़ने में मन नहीं लगता था। क्वेश्चन नंबर इलेवन, लेखक के प्राण कब सूख जाते थे? तो लेखक के जो है प्राण सूख जाते थे, इसका ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, जब कमरे में बड़े भाई साहब का रौद्र रूप देखते थे तो उनका प्राण सूख जाता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्राण सूख जाने का क्या अर्थ है? तो बहुत भयभीत होना प्राण सूख जाने का अर्थ है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सिर पर नंगी तलवार लटकना मुहावरे का अर्थ है। तो सिर पर नंगी तलवार लटकने का मुहावरे का अर्थ है खतरे का अत्यधिक समीप होना, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। Question number fourteen, time table बनाने के पहले ही दिन से क्या शुरू हो जाता था? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, टाइम टेबल की अवहेलना करना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, रावण कौन था? तो रावण भूमंडल का स्वामी था, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौन किसे रावण का उदाहरण देकर समझ समझा रहा था? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, बड़े भाई साहब लेखक को समझा रहे थे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, लेखक को कौन सा नया शौक पैदा हो गया था? तो लेखक को जो है ऑप्शन नंबर डी कनकौवे उड़ाने का नया शौक हो गया था। क्वेश्चन नंबर एटीन, बड़े भाई साहब को छोटे भाई साहब के मुकाबले किसका अनुभव अधिक था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, दुनिया और जिंदगी का। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, देव ना करे आज मैं बीमार हो जाऊं, कथन में मैं कौन सा है, कौन है, ओके मैं कौन है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, बड़े भाई साहब है यहाँ पर मैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हेडमास्टर साहब को कितना वेतन मिलता है? तो हेडमास्टर साहब को एक हजार रुपया वेतन मिलता है। हाथ पांव फूलना मुहावरे का अर्थ है, हाथ पांव फूलना मुहावरे का अर्थ है घबरा जाना। ओके, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, दांतों पीसना आना मुहावरे का अर्थ है अत्यधिक परिश्रम करना, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, लोहे के चने चबाने मुहावरे का अर्थ है, लोहे के चने चबाने का अर्थ है बहुत अधिक बहुत अधिक काम या संघर्ष करना। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तुम जहीन हो इसमें शक नहीं, लेकिन वह जेहन किस काम का जो हमारे आत्मा गौरव को हत्या कर डाले, किससे किस किसने किसको कहा? तो ये जो बात है वह लेखक जो है वह अपने बड़े भाई साहब को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बड़े भाई साहब कहानी में हमें क्या पता चलता है? तो हमें पढ़ाई आनंदपूर्वक ढंग से करनी चाहिए, या विद्या रटंत विद्या प्रणाली की कमी बतलाता है। हमें जीवन की समझ सिर्फ किताबी ज्ञान से नहीं मिलती है, या ये सब। इसका ऑप्शन डी नंबर सही हो जाएगा। इसमें ये जो जितने हैं तीनों पॉइंट, ये तीनों पॉइंट इसमें सही हो जाएंगे। ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग को कितने क्वेश्चन आंसर पहले से आया, आ रहे थे। ठीक है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।